हलो एवरिवन, वेलकम तो स्टार आईक्यू, स्टार आईक्यू के वीडियो प्लाटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, आज 12 मार्च 2023 के हर्याना करेंट अफेर इस पर्टिकलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, आए सेशन की सुरुआत करते हैं, और अखिल भारती है, वन खेल कुद प्रतियोगिताओं का मास्कोट क्या है, तो इस सवाल का ठीक अंसर था, काला हिरन यानि की ब्लैक बग, आज का पहला करेंट अफेर क्या रहेगा, रोतक में कितने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर खोले जाएंगे, तो हर्याना के रोतक के अं इन सेंटर्स का बहुत बड़ा फायदा होता है, जहां सिविल अस्पताल बहुत ज़दा दूर होता है, एक टाइप से जैसे डैली में वो महला क्लिनिक है, कुछ इसी परकार के ही चोटे-चोटे सेंटर होते हैं, जहां पे बेसिक फर्स्ट एड या थोड़ी इस से उपर क की दवाईयां या चोटे-मोटे इलाज या पटी वगरा की सुईदाएं जहां पे मिल सकेगी, तो यह जहां पे नर्सिंग स्टाफ होता है, मेडिकल आफिसर भी होता है, फार्मासिस्ट भी होता है, इलाज करवाने के लिए लोगों को, जो इलाज भी करवाया जाता है, कि सासा दवाईयां भी जो ना यहां पे उपलब्द हो जाएगी, तो यह हेल्थ और वेलनस सेंटर है, जो रोत्तक जिले के अंदर टोटल 6 खोले जाएंगे, ऐसी अभी सरकार की हाली में घोशना होई है, और अगली जो बात है, वो यह है कि किसने राज्ये के नीजी विस्व विधाले के कुलपती वे कुल सिच्व की बैटक की अध्यक्सता की है, अचा देखो एक सीधी सी बात है, आप इसका अंसर गैस करके भी ठीक कर सकते हैं, नीजी विस्विधाले के कुलपती, अचा कुलपती का मतलब है वाइस चांसलर, तो जितनी भी उनिवस्टी, उस उन अंसर होगा, वो क्या होगा? बंडारु-फतə-तर होगा, यानि कि बंडारु-फततर है हर्याना राज्या के 18.fish अथार्में राज्यपाल है, याद रखना आप लोग, हाली में वैसे कुछ राज्यों के राज्यपाल बदले गए थे, मैंने एक वीडियो में बताया था, आचा, शतिसगड की जो राज्ये पाल थी, अंसुया की, वो कौन से राज्ये की चली गई है, वो भी आप बताईएगा, ऐसे आप सिक्वेंस में बताईएगा, नागलेंड के नए राज्ये पाल बने हैं, अच्छा, तो वो पहले किस राज्येके थे, उस सब सिक्वेंस में अभी हाली में मुख्यमंत्री के साथ साथ राज्यपाल भी थे विले अधिक्सता राज्यपाल जी ने की है तो विस्तर विधाले के कुल पतियों वर कुल सचिव के साथ में बैटक की है और देश के अंदर सिक्षा के वातावरण को बढ़ावा देने से संबन्ति थी ये बात ग्राइम पहले हो रही है लेकिन अभ अभी रीक्ति ये स्के अपडेट आया है कि हर्याना का ये दूसरा एम्स का निर्माण कायरे इसी साल से स्टार्ट किया जा रहा है तो ये सावाल मैं आपको पढ़ा रहा हूँ हालनकि मैंने पहले पी पढ़ाया होगा व्र 2021 आप भ़्र याद है तो हर्याना में पहला सोट पहला एम्स कहां पह synth है वह आप लोगों को याद होगा प कहां पह जढग़ में जजजर कोई और भी राज्य है क्या जहां पर डबल डबल एम्स है हां है एक राज्य है जिसका नाम है अंदर प्रदेश यहां पर दो एम्स है एक राज्य है इसी से ही निकला हुआ है जिसका नाम है तेलंग गाना यहां पर भी डबल एम्स है और एक के अंदर सासित प्रदेश है इस मनेठी गाओं में बनना था लेकिन वहाँ जमीन को प्रयावरणिया स्मिती ने अरावली छेतर की जमीन बताके इसको रिजेक्ट कर दिया था इसके बाद माजरा गाओं के लोगों ने पहल करते वे एम्स के लिए 203 एकड जमीन देने का जिम्मा उठाया था तो अभी ये माजरा में बनेगा 203 एकड में से 200 एकड से ज़ादा के जमीन सरकार खरीद चुकी है अब तक इसमें से 200 एकड मतलब खरीद ली है और जमीन का पट्टा नामा केंद्रिय स्वास्त्य मंत्राले जो ने उसके नाम पर करवाया गया है और 148 एकड जमीन का पट्टा नामा करवाया जा चुका है जिसमें से 54 एकड जमीन का पट्टा नामा होना अभी बाकी है वैसे ठीक है और इसका फाइनल जो है ना जैसे 2014 में गोशना हुई थी तब तो ये मनेटी गाउं का था लेकिन जब माजरा गाउं के लिए बात थी तब इसका एक बजट 2019-2020 का था जिसमें केंद्री ये मंत्री दिर्मला सितारा बन जी थी उन्होंने गोशना की थी ठीक है ना कि लगबग लगबग 203 से लेके 210 एकड़ हलंकि ये वैरी है याद रखना मतलब 200 से 210 एकड़ के बीच तक जो है ना ये बन सकता है अभी फाइनल नहीं है कि इतना ही एकड़ होगा ठीक है कहीं पर 203 है तो कहीं 210 है जैसे इंद्रेमला सितारामन जी ने गोशना की थी वहाँ 210 की गोशना की थी 2014 म पलवल फ्रिदावाद और के साथ राजस्तान का अलवर जुन जुनू इन जीलों के लोगों को सबसे बड़ा फाइदा होगा हर्याना का ये एमस है ये भारत का कौन से नंबर का होगा ये भारत का 22 वे नंबर का एमस होगा ये बात आप लोग याद रखना अचा सर सबसे पहला एमस कौन सा था तो 1954 के अंदर बना था सबसे पहला एमस वह था दिल्ली एमस का ठीका ना ओल इंडिया इस्टिटूट ओफ मेडिकल साइंस अचा आपको ये भी याद होगा कि इसी दिल्ली एमस में ही 1904 में में पहली बार हाट ट्रांस्प्रांट हुआ था कब हुआ बनाते हैं तीन अगस्त को हम लोग हाट ट्रांस्प्लांट डे सेलिबेट किया करते हैं याद रखना अचा ये तो आज के करेंट अफिर थे कुछ आपको मैं रिलेटिड चीजे या कुछ बीते वे दिनों के कुछ करेंट अपर पढ़ा है आज की क्लास में रिवाइज रहा हूं कुछ बीते वे करेंट एफिर जैसे मैंने आपको पढ़ाया था कुछ इपोर्टन कि उससे नहीं थो रिवाइज करवारा हूं इनको ताकि पेप्लों में आपको ये कामयाब इंद हो हर्याना खेल विस्तव इधाले ये हर्याना का पहला खेल विस्तव इधाले आपको सबको पता है सोनीपत के राई में बनाया है इसके पहले कुलपती वाई सांस लरकोन बने है SS देशवाल बने हैं, ये बात आपको याद होगा, ये ITBP के रिटाइड है, रिटाइड डीजी है, डारेक्टर जर्नल है, वर्ड एतलेट्स के दवारा जारी सूची के अनुसार 2022 में किस खिलाडी के बारे में सबसे ज़दा लिखा गया है, तो ये लिखा गया था 2021 को मैडल जीता था, गोल्ड मैडल जीता था, टॉक्यो ओलम्पिक में, जैवलिन थ्रो में, और इसी करके साथ अगस्त को हम हर साल जैवलिन थ्रो डे सेलिब्रेट करने लग रहे हैं, 2022 में हमने पहला मनाया था, 23 में हम दूसरा मनाएं गया से, हर्याना के किस उनिवरस्ट के कुछ वेग्यानिकों को कल्शियम फोर्टिफाइड घी का पेटेंट भी मिला है, इस उनिवरस्टी के वीसी का नाम आपको पता होगा, टंकेश्वर कुमार जिनको पूरे भारत का सबसे बेस्ट वीसी का भी अवोर्ड मिल चुका है, रेड क्रो सोसाइटी अवोर्ड भ अभी हाली में जीता भी है हम लोगों ने, यह कहां पे हुआ था, वर्ड कप यह साउथ अफरिका के अंदर हुआ था, और यह जीता है, सेफाली वर्मा इस टीम की कैप्टन थी, यह याद रखना, हर्याना में तिर्थ मित्र पोर्टल का सुभारम किस ने किया है, तो तिर् जजर के अंदर बनेगा, आपका याद रखना, All India Institute of Medical Science, जजर के अंदर, यह दिल्ली जो IIT है, उसकी ही ब्रांच आएगी, पचास सेकड जमीन में, जहां पे कैंसर की सटीक दवा के लिए इसस सेंटर बनाया जाएगा, स्पेसली, चलिए इतने ही थे, आज के किसन आपके बैठा के, वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मोड से कब तक आयुजित करने की अनुमती दी है, काफी ही अच्छा सावाल है, थोड़ा भारी वरकम भी लग सकता है, पर थोड़ा सोच समझ के जवाब दीजिएगा, तारीके आपके साथ में है, और मिलता हूँ आप लोगों को म हिस्ट्री स्टार्ट कर रखी है, हम लोगोंने, सूपर इपॉर्टन सैश्टन है, बहुत काम्याब साबित होंगे आपके लिए वो, एक बार देखना, ऐसा कंटेंट आप लोगों को बहुत ही कम जगह पे मिला है, या आप लोगों को सिक्वेंसली कंटेंट मिलेगा, प्र उनमें कंटेंट होना हो, लेकिन फिर भी मैंने प्रयास किया है, तो उसको आप पढ़ सकते हैं, बखी आपकी सलाह है, शुक्रिया आपका बहुत-बहुत धन्यवाद,